नमस्कार, मैं हूं Praveen gautam. दोस्तों, क्या बीजेपी से एक बार फिर kangana ranaut को फटकार पड़ने वाली है? क्या बीजेपी आलाकमान तंग पाकर यह कहने को मजबूर हो जाएगा कि मैडम कंगना, आपकी फिल्म के प्रमोशन के चक्कर में क्या आप पार्टी का बंटाधार करा के मानेंगी चुनाव में? क्योंकि आपकी बयानबाजी चुनाव में भारी पड़ सकती है। kangana ranaut ने दावा किया था कि किसानों वाले बयान पर फटकार के बाद वो सोच समझकर बोलेंगी, लेकिन अब kangana ranaut ने ऐसा बयान दे दिया है जिसे लेकर विपक्षी नेता PM modi और बीजेपी को एक बार फिर घेर रहे हैं कि ये कंगना का बयान है या पार्टी का स्टैंड है। kangana ranaut Manak Gupta के साथ इंटरव्यू में जातिगत जनगणना पर क्या कहती हैं, जरा सुनिए।
जातिगत जनगणना होनी चाहिए?
बिल्कुल भी नहीं।
तो Manak Gupta के सवाल पर कंगना साफ कहती हैं कि बिल्कुल जातिगत जनगणना नहीं होनी चाहिए। आज तक PM modi, अमित शाह और बीजेपी के बड़े-बड़े नेता भी ऐसा दो टूक जवाब नहीं दे पाए जातिगत जनगणना को लेकर। गोलमोल जवाब दिए जाते हैं ताकि पिछड़ा वर्ग नाराज ना हो जाए। लेकिन कंगना ने साफ बोल दिया तो अब विपक्षी नेता बीजेपी पर सवाल उठा रहे हैं। सुप्रिया श्रीनेत कहती हैं कि देश में जातिगत जनगणना बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। बीजेपी सांसद kangana ranaut, जातिगत जनगणना पर यही है बीजेपी की सच्चाई और आधिकारिक स्टैंड। इसके आगे सुप्रिया श्रीनेत क्या कहती हैं, बीजेपी में इतना सन्नाटा क्यों है भाई, जातिगत जनगणना होनी चाहिए या बिल्कुल नहीं? जैसा कि आपकी सांसद kangana ranaut जी कह रही हैं, अपना मंत और मंशा साफ कीजिए, जातिगत जनगणना हाँ या ना। तो विपक्षी नेता PM modi और बीजेपी से सवाल कर रहे हैं कि जब कंगना ऐसा बयान दे रही हैं तो आपकी पार्टी का आधिकारिक स्टैंड क्या है? बीजेपी के बड़े नेता इस बात का कोई जवाब नहीं देंगे, लेकिन कंगना के बयान ने बीजेपी को फंसा दिया है। दोस्तों, आरक्षण और जातिगत जनगणना एक ऐसा मुद्दा है जहां PM modi कुछ और कहते हैं और कई बीजेपी के नेता, आरएसएस के नेता कुछ और कहते हैं। जैसे कि PM modi ने चुनाव में दावा किया था कि विपक्ष वाले अगर आरक्षण को चोट पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो भी पिछड़े वर्ग का आरक्षण तब तक खत्म नहीं होगा जब तक modi जिंदा है। इस तरह की डायलॉगबाजी PM modi ने की थी। लेकिन अगर PM modi वाकई आरक्षण के खिलाफ बोलने वालों पर ऐसी राय रखते हैं तो कंगना को आखिरकार टिकट क्यों दिया? कंगना तो पिछड़े वर्ग के आरक्षण के खिलाफ हैं। खुलकर उन्होंने एक बयान दिया था, एक ट्वीट किया था बहुत पहले, आप ये आज तक की खबर देख सकते हैं जिसमें ये कंगना का ट्वीट भी लगाया गया है। साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि आरक्षण गरीबी के आधार पर होना चाहिए, कास्ट के आधार पर नहीं। साफ लिखा है kangana ranaut ने। आगे कंगना कहती है कि मैं ऐसे बहुत सारे राजपूत को जानती हूं जो संघर्ष कर रहे हैं और इसके अलावा ब्राह्मणों की स्थिति भी अच्छी नहीं है। तो ये kangana ranaut का बयान था जो कहती है कि जाति के आधार पर आरक्षण नहीं होना चाहिए। ये बिल्कुल साफ शब्दों में kangana ranaut ने लिखा है। ऐसे में PM modi अगर ये मानते आए हैं कि पिछड़े वर्ग के आरक्षण पर वो चोट नहीं पहुंचने देंगे, तो ऐसी मानसिकता के लोगों को आखिरकार टिकट क्यों दिया गया? क्या ये हिपोक्रेसी नहीं है कि बयान आप कुछ भी दे दो, लेकिन आप ऐसे लोगों का भी समर्थन करते रहेंगे जो आरक्षण के खिलाफ आवाज उठाते हैं। तो आखिरकार पार्टी की आधिकारिक लाइन क्या है, ये साफ करना चाहिए PM Modi को और बीजेपी को। और दोस्तों, जो बात की जाती, बड़ा पॉपुलर ओपिनियन है कि आरक्षण गरीबी के आधार पर होना चाहिए, लेकिन क्या मोदी सरकार ऐसा मानती है? अगर मोदी सरकार ऐसा मानती तो जो स्वर्ण गरीबों को आरक्षण मिला हुआ है, क्या उसकी लिमिट 8 लाख रुपए आय रखी जाती साल की? ऐसा होता तो 3 लाख या 4 लाख तक सीमित रखा जाता, ज्यादा से ज्यादा। 8 लाख रुपए साल के कमाने वाला परिवार क्या गरीब होता है? तो मोदी सरकार जो ईडब्ल्यूएस आरक्षण लेकर आई, ईडब्ल्यूएस कोटा लेकर आई, तो क्या उससे जो जनरल कास्ट के गरीब हैं उनका भला हो रहा है? वो आरक्षण भी लगता है कि पैसे वालों के हिस्से ही जा रहा है। तो ये जो बात की जाती है, बड़ा पॉपुलर ओपिनियन है कि गरीबी के आधार पर आरक्षण होना चाहिए, तो क्या मोदी सरकार की इसमें कोई अच्छी राय है? ऐसे में आरक्षण और जातीय जनगणना जैसे मुद्दों पर हमें खुले दिमाग से सोचने की जरूरत है। और आखिरकार ये जानने में क्या हर्ज है? जब जाति के आधार पर राजनीति की जाती है, जब जाति के आधार पर नीतियां बनती हैं, जाति के आधार पर आरक्षण के प्रावधान है, तो आखिरकार ये जानने में क्या बुराई है? जातीय जनगणना करने में क्या बुराई है कि किस समाज की आखिरकार कितनी हिस्सेदारी है? देश की सरकार को, देश की जनता को क्या ये पता नहीं होना चाहिए? पता करने में आखिरकार बुराई क्या है? बीजेपी के ही कुछ नेता पूर्व में जातीय जनगणना की तरफदारी किया करते थे, अब कई लोग इस पर सीधा जवाब नहीं देते और Kangana Ranaut जैसे सांसद खुलकर बोलते हैं कि बिल्कुल जातीय जनगणना नहीं होनी चाहिए। हालांकि कंगना का यह बयान चुनाव के लिहाज से बीजेपी की सिरदर्दी बढ़ाने वाला है, जबकि PM Modi और बीजेपी के नेता ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि पिछड़े वर्ग के लिए PM Modi से बड़ा कोई नेता नहीं है। आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं कि कंगना जिस तरह की बयानबाजी कर रही हैं, क्या बीजेपी एक बार फिर उन्हें फटकार लगा सकती है? और आरक्षण को लेकर कंगना ने जो राय रखी उसे लेकर आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन के जरिए आर्थिक सहयोग भी दे सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।